Kahani Kursi Ki मैं सौरभ आपके साथ मेहमानों के बीच साथ लौटे हम लोग। योगी जी की बात भूमिका बहुत बन कई बार बन गई, खबर आप जल्दी से देख लीजिए। हुआ ये कि योगी सरकार ने आठ हज़ार चार सौ उनचास मदरसों को नोटिस दिया था। नोटिस इसलिए दिया था कि आपके ये मदरसे सब अनरजिस्टर्ड हैं और इन मदरसों में जितने बच्चे पढ़ रहे हैं उन सब बच्चों को नॉर्मल स्कूल में डाला जाए, यह आदेश था। लोगों ने योगी जी से मिलने का समय मांगा, एक दिन में समय मिल गया, मुलाकात हो गई और उसमें फिर उन्होंने अपनी बात कही कि भाई ये मदरसे जो हैं ये किसी ना किसी ट्रस्ट के या किसी ना किसी बोर्ड से जुड़े हुए हैं, तो ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल मतलब इन पर कोई ओवरसाइट नहीं है, है। ये कोई ना कोई संस्था इनको चला रही है और इसमें बहुत सारे बच्चे जो है उनको मुफ्त शिक्षा मिलती है, खाना भी मिलता है और उसमें केवल मुसलमानों के बच्चे नहीं पढ़ते, इसमें और भी बच्चे इसके अंदर आते हैं, हिंदुओं के बच्चे भी इसमें कई गरीब बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं। तो ये आदेश ना जारी किया जाए और जिस वजह से आदेश जारी हुआ है कि इन बच्चों को नॉर्मल स्कूली शिक्षा मिले, तो उन्होंने कहा कि हमारे मदरसों में हम मॉडर्न शिक्षा भी देते हैं, ये उन्होंने कहा। तो अब इसमें मैं आपको कासिम रसूल इलियास, ये प्रवक्ता हैं all India Muslim personal law board के, उनका मैं बयान सुनाता हूँ। मीटिंग के बाद उन्होंने क्या बोला और एक खबर हम आपको बता क्यों रहे हैं, फिर इसके आगे मैं चर्चा करता हूँ।
ये जो आठ हज़ार चार सौ उनचास मदरसों को नोटिस जारी किए जा रहे हैं, इस पर जितने मुमकिन एफर्ट्स हैं वो हम लेंगे। तो उसमें ये बात भी तय हुई थी कि अदालत जाने से पहले हमारी कोशिश ये होगी कि हम यूपी के चीफ मिनिस्टर से मुलाकात करें। परसों हमने उनसे टाइम मांगा था, कल का टाइम मिला और जी जी बिल्कुल, तो टाइम मिला और कल हमारी मुलाकात उनसे साढ़े चार बजे शाम में हुई।
सिर्फ एक दिन में टाइम मिल गया।
तकरीबन आधा घंटा ही मुलाकात चली है और हमने तफसील से अपनी बात रखी और लिखित रूप में भी उनको दिया। तो उस पर योगी साहब ने बहुत तफसील से हमारी बात सुनी और ये कहा कि भाई देखिए, हम मदरसों मदरसों में जो बच्चे पढ़ते हैं उनके मुस्तकबिल को लेकर परेशान हैं कि उनको बाद में ये एहसास ना हो कि भाई हम बेसिक तालीम हासिल न कर पाए। और हम तो हमने उनसे कहा देखिए, मदरसों से जो बच्चे फारिग होते हैं उनमें से कई बच्चे जो है हायर एजुकेशन के लिए यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लेते हैं। रवैया तो बहुत पॉजिटिव था और उन्होंने बहुत ही संजीदगी से हमारी पूरी बात सुनी। ऐसा नहीं कहा कि भाई अब सुन लिया मैंने आप जाए, ऐसा नहीं हुआ। पूरी जब जब हम अपनी बात पूरी ख़त्म कर चुके हैं तो उसके बाद उन्होंने अपनी बात रखी, फिर हमने दोबारा अपनी बात रखी, उनके जो सवाल थे उसका जवाब दिया। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि हम इन पर इस, इन, इस जितनी बातें आपने रखी है और जो आपने ये मेमोरेंडम दिया है इस पर संजीदगी से गौर करेंगे।
तो अब उन्होंने खुद बता दिया कितनी डिटेल में मुलाकात हुई, ये बोले, फिर योगी जी बोले, फिर ये बोले और फिर योगी जी ने कहा कि हम इस पर मालूमात करके आगे कार्रवाई करेंगे। अब मदरसों को यूपी में को लेकर के मदरसों को मॉडर्नाइज करने का बहुत बड़ा अभियान चल रहा है जब से योगी सरकार आई है। जितने मदरसे हैं उन सब के अंदर एक तो मॉडर्न शिक्षा लागू हो गई है उन सब के अंदर जो सरकारी मान्यता प्राप्त है या जो सर, सरकार से फंडेड है खास तौर पर उनमें। तो वहाँ बहुत काम हो रहा है। अब ये सारे जो थे ये ये मदरसा बोर्ड नहीं देखता था ये अलग अलग लोग चला रहे थे तो इसलिए इस पर उन्होंने सबको नोटिस दिया था। सवाल मेरा इससे आगे बढ़ के है योगी जी और मुसलमानों का रिश्ता क्या है? ये all India Muslim personal law board एक तो कोई हल्की संस्था नहीं है। इनके लोग जाकर के मिल रहे हैं योगी जी से तो इस किस्म की भी एक पहली मुलाकात थी। और अभी हाल फ़िलहाल में मुझे एक बयान याद आ रहा है तौकीर रज़ा ये एक मुस्लिम रिलीजियस लीडर बरेली के हैं। और बहुत खराब खराब वो बोलते हैं बड़ा इनकी भाषा को लेकर के हमेशा विवाद होता है कुछ ना कुछ ऐसा ही बोलते हैं।
बहुत खर शिकार रहते हैं।
उ, हाँ उन, उनका भी स्टेटमेंट ये था कि कुछ एक मामलों को छोड़ दीजिए तो योगी जी राजधर्म निभा रहे हैं।
बदमाशी करते हैं हर वक्त।
राजधर्म निभा रहे हैं ये तारीफ़ वो कर चुके हैं। इनसे पहले वो जो समाजवादी पार्टी वाले सांसद मुख्तार अंसारी के भाई
अफजाल।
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 हाँ वो ये उन्होंने कहा था भाजपा को जितनी सीटें आई यूपी के अंदर योगी जी की वजह से आई।
तो तो इमरान मसूद भी प्रशंसा कर रहे हैं।
इमरान मसूद भी तारीफ़ कर चुके हैं।
इमरान मसूद कह रहे हैं बिजली
इमरान मसूद ने भी हाँ।
तारीफ़ कर दी।
बिजली हमारी बढ़िया हो गई है।
हाँ।
भाई ये सब लोग चल क्या रहा है ये चक्कर क्या है?
नहीं, एक तो ये कि राजधर्म तो निभा रहे हैं योगी जी, इसलिए ये लोग भ्रम में न पड़े। मदरसा ठीक से चलाना पड़ेगा, इसमें कोई भ्रम नहीं होना चाहिए। जो शिक्षा किसी भी एक बच्चे को मिलती है वही शिक्षा यूपी में और देश के हर हिस्से में मुसलमान बच्चे को भी मिले, ये तय करना राजधर्म है, राज सत्ता का अधिकार है, उसकी नैतिक ज़िम्मेदारी है। और अगर all India Muslim personal law board के लोगों को कुछ लगता है तो शासक जो भी है जिसको लोकतंत्र ने चुना है उससे जाकर मिलना और अपनी मांग रखना ये उनका अधिकार है। लेकिन इसके आधार पर यह संभव नहीं है, क्योंकि यही तौकीर रजा जो कह रहे हैं कि राजधर्म निभा रहे थे, तो योगी जी का राजधर्म इनको समझ में आ गया है। इन्होंने कहा था कि हम सामूहिक जो है वो मतांतरण की भी बात कर रहे थे और विवाह भी कह रहे थे। फिर जब उनको समझ में आया कि योगी जी मुख्यमंत्री हैं तो उसको वापस ले लिया था, तो राइट टाइम हो गए थे वो। तो योगी जी शासन करना जानते हैं, राजधर्म क्या होता है वो सबके लिए बराबर होता है, वो अलग अलग नहीं होगा, अपीजमेंट पॉलिटिक्स नहीं होगी, और ये अच्छा है।
अभी इससे पहले इन्होंने लाउड स्पीकर लाउड स्पीकर उतरवा दिए थे सब जगह से मंदिरों से भी मस्जिदों से भी उतरवाए।
सबके उतरवाए थे, सबके उतरवाए। देखिए कितना, और मैं तो कह रहा हूं नहीं नहीं अधिकांशता उतर गए, अब कोई और लगे हो बात अलग है, लेकिन अधिकांशता उतर गए और मंदिर मस्जिद दोनों से लोगों ने खुद उतार लिया।
अब पता नहीं वो कितने उतरे हुए हैं ये मैं नहीं कमेंट करूँगा। उतरे हुए हैं। हाँ। हम्म।
भाई मैं तो कहता हूं ये ये नियम तो ऐसे ही लगता है ना, नियम ये थोड़ी ना होगा कि yogi adityanath शासन में है, नरेंद्र मोदी शासन में है तो हिंदुओं के लिए अलग कानून हो, मुसलमानों के लिए अलग हो। यही तो इस देश की समस्या रही है।
ये अपनी ये अब एक इनकी छवि है ना।
नहीं इसमें
क्या क्या योगी जी भी उस छवि से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं क्या?
देखिए, पहले तो आपको बता दूँ कि आपने कहा कि all India Muslim personal law board कोई बड़ी संस्था है। All India Muslim personal law कोई शरिया का इस्लाम का पार्ट नहीं है, एक एनजीओ है। उन्नीस में लोगों ने इसको बनाया था और जैसे ही पर्सनल लॉ देश का खत्म हो रहा है, इसकी उपयोगिता खत्म हो जाएगी। इनकी एक लड़ाई वो भी है। All India Muslim personal law में इस देश में केवल फंडामेंटलिज्म और वही सब लड़ाइयाँ लड़ी है, इसलिए इनको उस रूप में आप अगर लेते हैं तो थोड़ा सा अपने पुनर्विचार करने की आवश्यकता में विशेष जाता हूँ।
ठीक है, ऑलराइट।
दूसरी बात कि uttar pradesh सरकार ने, पहले वो तो मुसलमानों पर मैं बताता हूँ, जब 2022 का चुनाव था, एक 80 बनाम 20 आप देखे थे हंगामा हुआ था, वो मेरा ही सवाल पर उन्होंने किया था। मैंने उनसे प्रश्न किया था कि मुसलमान तो कहते हैं कि ये सरकार हिंदुओं की है, आप है ही नहीं हमारी, वो आपको वो कहते हैं हम इस सरकार को हराएंगे, आपने उनके खिलाफ फलाने कानून में, उन्होंने ये जवाब में दिया हुआ है कि उन्होंने ये कहा कि हम विकास सबका कर रहे हैं और सबका करेंगे, इसमें हम किसी को कमी नहीं करने वाले हैं, सबका सामाजिक आर्थिक विकास हो वो हम सबका करेंगे, लेकिन जिसको हमको वोट नहीं देना है वो नहीं देगा, हम मान के चलते हैं बहुत सारे लोगों को। ये 80 बनाम 20 की लड़ाई, हालांकि उस संदर्भ में उन्होंने नहीं कहा था, हंगामा हो गया।
संदर्भ तो वही है सर।
तो अब आप मान लीजिए, मैं तो चूंकि मेरा ही क्वेश्चन था, <laughs> मेरे ही क्वेश्चन पर आंसर कर रहे थे, हंगामा हुआ था इसलिए बोला।
हाँ
तो uttar pradesh सरकार ने जरूर विकास किया है, लेकिन समस्या क्या है कि uttar pradesh मदरसे का एक सर्वे हुआ, क्योंकि पता चला कि काफी है, और उस सर्वे में uttar pradesh मदरसा बोर्ड पर जाएंगे ना तो आएगा गैर पंजीकृत मदरसों की संख्या, तो इतनी संख्या में गैर पंजीकृत मदरसे थे।
जी,
हालांकि मुझे यह बात कहने में कोई गुरेज नहीं है कि uttar pradesh के अधिकारियों ने घूस लेकर, फिर बोला घूस लेकर उस, उस, उस सर्वे का बिल्कुल नाश कर दिया, खत्म कर दिया। आपने उसमें इलीगल कुछ नहीं हो रहा है, आपका रजिस्ट्रेशन नहीं, रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, बस हो गया। uttar pradesh की हालत यह है कि अगर 50 गज में कोई मदरसा है, लेकिन वहां का जो मौलाना साहब है वो 500 गज के घर में रह रहे हैं, वहां एक पंखा नहीं है, मौलाना साहब के घर में एसी लगा हुआ है। ये कहां से आ रहे हैं पैसे? यहां से, यहां से जो मौलाना होते हैं वो विदेश जाते हैं, अमेरिका चले गए, न्यूयॉर्क में 300 से ज्यादा मस्जिदें बन गई हैं, वहां जाते हैं, वहां भाषण होता है कि uttar pradesh के फलाने जगह से आए हैं, दीन की शिक्षा देते हैं, गरीब लोग हैं, और उनके नाम से धन जो है इकट्ठे होते हैं, और इकट्ठा होकर धन पता नहीं कैसे पहुंच जाता है, फिर वो दूसरे जगह जाते हैं, और मौलानाओं की यात्रा विदेश की होती रहती है, उसकी कोई जांच नहीं हुई है। इसलिए तो एक सामान्य सी बात हुई है कि भाई आप रजिस्ट्रेशन कराइए, और रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो जो हमारा सिलेबस है वो चलाइए। मदरसों की समस्या नहीं है केवल,
नहीं तो वहां चल वो काम हो रहा है कि नहीं हो रहा? ये जो मॉडर्न मॉडर्न शिक्षा देने वाले थे,
नहीं हो रहा है, नहीं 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 नहीं, ऐसा है। उस समय हम, मैं आपको बता रहा हूं, अभी चूंकि लंबे समय बाद आया, मुझे किसी ने देवबंद का एक पत्र एक मुसलमान ने दिया कि भाई साहब देवबंद ने एक गोपनीय पत्र जारी किया था कि आप अस्थायी रूप से अंग्रेजी के शिक्षक रख लें, गणित के शिक्षक रख लें, उसमें लिखा हुआ है उर्दू में, और जो अधिकारी आते हैं उनके साथ सम्मान से बातचीत करें, हाँ, और उनको मैनेज करने की कोशिश करें। उस पत्र में है, और वो पत्र शायद डिलीट होगा ना तो मैं भी निकाल के दिखाता, मुझे लगता है एक
मैथ्स और अंग्रेजी के टीचर अस्थायी रखें, बाद में हटा देना।
अस्थायी रख ले तत्काल जो, हाँ वो वही लिखा हुआ है कि तत्काल आप रख लीजिए। तो ये उसमें जो है घपले हुए हैं।
अच्छा ठीक है, नहीं नहीं,
तो इसलिए अभी मदरसों में रिफॉर्म की जो आवश्यकता है वो
इसमें
यह राजधर्म का हिस्सा है ना जो हो रहा है।
लेकिन उन्होंने ईमानदारी कोशिश की योगी जी ने, अफसरों ने उसका नाश कर दिया है।
हाँ ऑलराइट,
सर, ये पहली बैठक नहीं हुई है yogi adityanath के साथ। 2017 में जब yogi adityanath मुख्यमंत्री बने थे, छह महीने के भीतर yogi adityanath की एक बैठक हुई थी और वो yogi adityanath जो बयान दिया था उसके बाद बैठक हुई थी। yogi adityanath का बयान आया था कि मदरसे मुसलमानों की मनमानी का केंद्र नहीं बन सकते, आपको वहां पर बच्चों को मॉडर्न शिक्षा देनी पड़ेगी और हम जांच करवाएंगे कि वो रजिस्टर्ड है नहीं है, वहां किस तरह की शिक्षा दी जा रही है। और गृह मंत्रालय ने एक जांच की थी उसकी और ये रिपोर्ट आई थी yogi adityanath के पास कि मदरसों के अंदर कट्टरपंथ के बच्चों को तैयार किया जा रहा है, उन्हें देश प्रेम से ज्यादा एक मुस्लिम प्रेम की शिक्षा दी जा रही है और उन्हें बताया जा रहा है कि किस तरीके से मुसलमान को रहना चाहिए, किस तरीके से अल्लाह के बारे में बताया जा रहा है और शिक्षा मॉडर्न नहीं है। उसके बाद yogi adityanath ने बैठक बुलाई थी इन लोगों की और तब yogi adityanath ने चेतावनी दी थी कि आप शिक्षा का स्तर बदलिए, उनको हिंदी पढ़ाइए, उनको आप इंग्लिश पढ़ाइए, उनको आप मैथ पढ़ाइए, मॉडर्न शिक्षा दीजिए और इन सबको आप रजिस्टर्ड कीजिए और इनकी सारी जो आप प्रगति करते हो उसकी रिपोर्ट राज्य सरकार को दीजिए, क्योंकि आपको राज्य सरकार फंड भी दे रहा है और आपको कहां कहां से फंडिंग आ रही है इसकी जांच भी राज्य सरकार करवाएगी। कई एनजीओ, मुस्लिम कम्युनिटी के कई एनजीओ है जो सऊदी अरब से चलते हैं, वो इन मदरसों को बाहर से फंडिंग दे रहे थे एक बड़े मात्रा में।
जी।
तो yogi adityanath चाहते थे कि आप जितने भी हो आप एक सिस्टम के अंदर आइए और शिक्षा का स्तर बढ़ाइए उनका और उनमें देशभक्ति की भावना जगाइए। मुझे लग रहा है उसके बाद से जो yogi adityanath ने कहा था उसको ठीक से मदरसों ने लागू नहीं किया।
ये कोई आउटरीच जैसा तो नहीं है, मैं, मैं तो ये इतना ही समझना चाह रहा हूं मुसलमानों के प्रति।
नहीं नहीं, आउटरीच का क्या सर, इसमें ये आउटरीच का नहीं है, आउटरीच का कोई प्रोग्राम नहीं है भाई।
नहीं नहीं, मुझे नहीं लगता, मुझे बिल्कुल नहीं लगता, ये दूर दूर तक नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं रखना चाहिए।
नहीं नहीं,
मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के लोग
लेकिन सरकार ये
आउटरीच नहीं
जाके मिल रहे हैं।
चिंता करेगी कि
यह कह रहा है ऐसा कोई संदेह होना नहीं चाहिए।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। yogi adityanath को सब जानते हैं और कोई भी हो, देखिए शासन में होने के नाते सबकी सुनना उनका अधिकार है, लेकिन 24 के बाद भी अगर किसी को कोई भ्रम हो कि राजनीतिक रूप से आउटरीच, सत्ता के तौर पर आप शासक है भाई,
लेकिन बिल्कुल।
मोदी जी ने तो की ना, मोदी जी ने तो कई बार की, मोदी जी ने कई बार किया आउटरीच मुसलमानों के प्रति।
सबकी सुनना पड़ेगा, सबका सबका सुनना पड़ेगा। नहीं, वो आउटरीच ठीक है कि आप जानते हैं कि आपको वोट नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी ये तो अच्छी बात है ना देश में।
बताइए सर, राज राजधर्म है, आउटरीच है,
नहीं, जो मोदी जी कर रहे हैं एडमिनिस्ट्रे नहीं, ये एडमिनिस्ट्रेटिव फैसला है, लेकिन बहुत छोटा फैसला है। uttar pradesh में सोलह हज़ार मदरसे चल रहे हैं, आपका जो फैक्ट्स हैं वो बता रहे हैं, है ना, उसके हिसाब से, और उसमें केवल 560 हैं जो सरकारी अनुदान से चल रहे हैं। ये क्या शेयर है, क्या आउटरीच है और क्या सरकार का इसमें हिस्सेदारी है? सोलह हज़ार में से 560, तो इसका मतलब बाकी जो हैं उन पर सरकार का कंट्रोल ही नहीं है। ये एक बड़ी बात है, है ना। और आठ हज़ार चार
बता तो रहे थे अभी सर्वे कराया सबका और रजिस्टर कर, रजिस्टर करने को कहा।
तो रजिस्टर करने से क्या हो रहा है भाई, आपका उन पर कमांड जब तक नहीं होगा तब तक वो सिस्टम ठीक नहीं होगा। और आउटरीच, मैं हर्ष जी की बात से सहमत हूँ, कोई आउटरीच नहीं है। आउटरीच होती है पॉलिटिकल शेयर से। फिर आप कहेंगे अभी तो आपके लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि जिनको वोट, जिन्होंने वोट नहीं दिया उनको कोई काम मत कीजिए, उनको शामिल मत कीजिए, उन पर ध्यान मत दीजिए।
हम्म बीजेपी कई लोग बोल रहे हैं बात ये।
तो आउटरीच कहाँ पर है ये? हाँ, तो बहुत, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं। तो अभी राजधर्म तो बहुत आगे की बात है, राजधर्म पर चर्चा अलग से हो सकती है, लेकिन ये आउटरीच नहीं है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव है और उसको भी ठीक है, उसको ठीक मानना चाहिए, उसमें कोई गलत बात नहीं है कि जो ऐसे
नहीं, ऐसे कई फैसले लिए इन्होंने, जैसे जैसे अब जैसे राजधर्म वाली बात, इन्होंने जब ऑर्डर केवल ये नहीं निकाला कि मस्जिदों के लाउड स्पीकर उतरेंगे, इन्होंने कहा हर धार्मिक स्थल के लाउड स्पीकर निकलेंगे, आपके परिसर के बाहर आवाज़ नहीं जानी चाहिए। मुझे एक और भी याद आ रहा है, रामनवमी थी या हनुमान जयंती थी मुझे याद नहीं है, आ, किसी शहर में मुसलमानों की तंग गली में से ये हुआ कि भाई विवाद हो गया कि यहीं से निकलेगी शोभा यात्रा। ऑर्डर हुआ उनकी, इनका इनका एसएसपी सस्पेंड भी हुआ था बाद में उसमें, हाँ। लेकिन इनका स्ट्रेट ऑर्डर था कि यहाँ से नहीं जाएगी तो नहीं जाएगी, नहीं निकली वहां से यात्रा।
तो वो एडमिनिस्ट्रेशन की बात है ना, एडमिनिस्ट्रेशन की बात है ना, वो तो ठीक है।
नहीं देखिए, कानून व्यवस्था के मामले में।
एडमिनिस्ट्रेशन में तो वैसे ही उनको माना जाता है कि वो एक कठोर दंडाधिकारी हैं, मुख्यमंत्री हैं, उसमें कोई बात नहीं। और मैं कह रहा हूँ वो ठीक कह रहे हैं, और मैं हर्ष जी की बात से सहमत, अवधेश जी की बात से सहमत हूँ।
अभी इन्होंने नसीहत दी, अभी कांवड़ियों को नसीहत दी है।
ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को हमने है ना लार्जर देन लाइफ जैसा बना दिया है, वहाँ पर मुस्लिम समाज ही उसको है ना नहीं मानता है, और वो केवल जो कट्टर बातें होती है या जो भी होते हैं उस पर जाके खड़े हो जाते हैं, वो
बेवजह बना दिया, ये ठीक बात, एक्सेप्ट नहीं करता।
ये ये कहना सर ठीक है, नहीं, नहीं, नहीं मानता मुस्लिम समाज।
सोसाइटी के लिए हाँ नहीं मानता। मैं कह रहा हूँ बहुत सारे लोग, क्योंकि वो उनका एक अपना एक एनजीओ कह लें, संगठन कह लें, जो भी कह लें, वो उनकी बात रखता है, ये बात ठीक है, लेकिन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की बात को ही मुसलमानों की बात मानना ठीक नहीं है, ये मेरा कहना।